Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है competition Community में। आज हम डील करने वाले हैं chhattisgarh current affairs पर बेस्ड एमसीक्यू, यानी कि जुलाई के पहले हफ्ते में जो हमारी समसामयिकी छत्तीसगढ़ से महत्वपूर्ण थी उन्हें हमने हमने कल क्या किया है, सब्जेक्टिव वे में डील कर लिया है। आज हम करने वाले हैं क्या, उनके एमसीक्यूज को सॉल्व। सबसे पहला हमारे पास में एमसीक्यू जो है वो है निम्नलिखित में से किस सब किन्हें या फिर किसे sub junior national mini golf championship के लिए चुना गया है या चयनित किया गया है। युगांश वर्मा, सोनाक्षी निषाद, गुणवंश निषाद या फिर प्रीति निषाद। ऑप्शन है हमारे पास में केवल ए, ए और बी, फिर केवल एक, दो और तीन, या फिर एक, दो, तीन और चार, यानी कि सभी। आप लोग सभी इसका क्या करेंगे, जवाब देंगे। युगांश वर्मा, सोनाक्षी निषाद, गुणवंश निषाद या फिर प्रीति निषाद। केवल एक, एक और दो, एक, दो और तीन, एक, दो, तीन और चार। तो यहां पर जो हमारे युगांश वर्मा हैं, सोनाक्षी निषाद हैं और गुणवंत निषाद, यानी कि इन तीनों को ही क्या किया है, इंदौर में होने वाले, इंदौर में होने वाले sub junior national mini golf championship के लिए चुन लिया गया है। और ये सभी के सभी कहां से हैं, raipur जिले के तिल्दा ब्लॉक के तारपोंगी, तारपोंगी नामक जगह से हैं, ग्राम से हैं। और ये तारपोंगी एक चीज और के लिए भी विशिष्ट है हमारे छत्तीसगढ़ में। वो कौन सा चीज है, इसे आप लोग क्या करेंगे, हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताएंगे। ये आप लोगों का होमवर्क है कि जो तारपोंगी है ये छत्तीसगढ़ में किस नाम से फेमस है या किस चीज के लिए फेमस है, ये सभी आप लोग बताएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि one, two and three only. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। Where will be the sub junior national mini golf championship organized in August 2024? अगस्त 2024 में सब जूनियर राष्ट्रीय मिनी गोल्फ चैंपियनशिप कहां आयोजित कराई जाएगी? Option A Nawa Raipur, option B bilaspur, option C Cuttack या फिर ऑप्शन डी इंदौर।
नवा raipur, bilaspur, कटक, इंदौर। इसका जवाब आप लोग देंगे नवा raipur, bilaspur, कटक या फिर इंदौर। इन सभी में से कौन सा वो स्थान है जहां पर सन 2024 के अगस्त में sub junior national mini golf competition क्या किया जाएगा, आयोजित कराया जाएगा? तो यहां पर आपके लिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर, यानी कि option number Indore. Option number D, Indore में क्या किया जाने वाला है, ये हमारा sub junior national mini golf championship आयोजित कराया जाने वाला है, जिसमें हमारे छत्तीसगढ़ के तारपोंगी नामक ग्राम के जो तिल्दा तहसील में है, कहां पर, raipur जिले में, उसके युगांश वर्मा, सोनाक्षी निषाद और गुणवंश निषाद को क्या किया गया है, पूरे छत्तीसगढ़ से ये हुए हैं क्या, चयनित। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन, ऑपरेशन मॉनसून प्रहर या फिर operation monsoon Prahar is related to, किससे संबंधित है operation monsoon Prahar? A conservation of rain water, B assistance of roof top solar panel, C anti Naxal operation या फिर D increasing attendance in primary and secondary schools during monsoon. वर्षा जल के संरक्षण से संबंधित है option number A. Option number B छत पर सोलर पैनल या फिर सौर पैनल की सहायता के लिए संबंधित है, नक्सल विरोधी अभियान से संबंधित है, या फिर मॉनसून के दौरान प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में उपस्थिति को बढ़ाने से संबंधित है ऑपरेशन मॉनसून प्रहर प्रहार। तो ये जो आपका ऑपरेशन मॉनसून प्रहार है, ये आपके district reserve group, special task force और सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स द्वारा, तीनों द्वारा मिला करके क्या है, ये एक एंटी नक्सल प्रोग्राम है, एंटी नक्सल अभियान था ये, जिसमें भारी मात्रा में क्या हुआ है, नुकसान पहुंचा है किन्हें, नक्सलियों को। भारी मात्रा में नक्सलियों का आत्मसमर्पण भी हुआ है और नक्सलियों का क्या हुआ है, बहुत सारे एम्यूनिशंस जो थे, गोला बारूद जो थे, उन्हें भी बरामद किया गया है। तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नक्सल विरोधी अभियान है ये आपका ऑपरेशन मॉनसून प्रहार। आगे चलते हैं, operation Jal Shakti is related to. Operation Jal Shakti किससे संबंधित है? वर्षा जल का संरक्षण, छत पर सौर पैनल की सहायता, नक्सल विरोधी अभियान या फिर मॉनसून के दौरान प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में उपस्थिति यानी कि छात्रों की उपस्थिति को बढ़ाने से।
ऑपरेशन जल शक्ति किससे संबंधित है? Conservation of rain water, assistance of roof top solar panel, anti Naxal operation या फिर increasing attendance in primary and secondary schools during monsoon. तो जो ये आपका ऑपरेशन जल शक्ति है ये भी बस्तर डिवीजन के special task forces, district reserve groups और सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की मिश्रित अभियान रही है। लेकिन ये हुई है कब? जून में मिश्रित अभियान रहा है। ये कैसा अभियान? ये भी आपका एंटी नक्सल अभियान है, एंटी नक्सल अभियान है ना, या फिर ऑपरेशन। तो आप लोगों से सवाल ये पूछा जा सकता है, अभी तो अलग-अलग है, हो सकता है ये दोनों को आपको कंबाइन करके पूछा जाए। Operation monsoon Prahar and operation Jal Shakti are related to which of the following, ये भी आप लोगों से सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला जो हमारा सवाल हो जाएगा वो in which of the following districts UNICEF will provide technical assistance for betterment of health and nutrition. निम्नलिखित में से किस जिले में यूनिसेफ स्वास्थ्य और पोषण की बेहतरी के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करेगा? गौरेला पेंड्रा मारवाही, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, खैरागढ़ छुईखदान गंडई या फिर मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तो ये जो यूनिसेफ है ये आपके इस पर्टिकुलर जिला में हेल्थ और न्यूट्रिशन संबंधित जितने भी विकासात्मक कार्य किए जाएंगे उसमें तो टेक्निकल असिस्टेंस देगा ही, साथ साथ वो सभी क्षेत्र जो एक पुरुष के या फिर एक व्यक्ति के सर्वांगीण विकास यानी कि ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए जरूरी होंगे, उन सभी क्षेत्रों में ये क्या देगा, अपना टेक्निकल असिस्टेंस देगा, जैसे कि शिक्षा, स्पोर्ट्स, क्लीनलीनेस एंड सैनिटेशन, है ना, डिजास्टर मैनेजमेंट, इन सभी क्षेत्रों में एटसेट्रा लगा लीजिए, इन सभी क्षेत्रों में यूनिसेफ क्या करने वाला है, इस जिले की मदद करने वाला है। और यह जिला कौन सा है? गौरेला पेंड्रा मारवाही, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, खैरागढ़ छुईखदान गंडई या फिर मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी।
तो ये है आप लोगों का option number B, Manendragarh Chirmiri Bharatpur. इस जिले में क्या होने वाला है, यूनिसेफ के द्वारा हेल्थ एंड न्यूट्रिशन को प्रमोट करने के लिए टेक्निकल असिस्टेंस दिया जाने वाला है राज्य की स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और आ, मेडिकल जो आपका विभाग है, यानी कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण जो विभाग है आपके छत्तीसगढ़ राज्य का, उसको सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, अगला चलते हैं हमारे पास में, What is the name of campaign launched by Police Department of Chhattisgarh as anti-drug and illicit liquor campaign, है ना? तो इसका सीधा साधा हमारे पास में जवाब हो जाएगा निजात कार्यक्रम। सन 2022 में आईपीएस संतोष कुमार सिंह के अगुवाई में एक एंटी इंटॉक्सिकेंट्स का ये ड्राइव शुरू किया गया था, निजात कार्यक्रम, जो काफी प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स जिसके रहे। शुरुआत में इसे कोरिया और राजनांदगांव में क्या किया गया था, कोरिया और राजनांदगांव में इसे क्या किया गया था, शुरुआत की गई थी इनकी। बाद में इन्हें छत्तीसगढ़ के लगभग सभी सिटीज में क्या कर लिया गया है, चालू कर दिया गया है। और मुख्यतः ये क्या है, नशे के खिलाफ छत्तीसगढ़ की पुलिस का क्या है, एक अभियान है। और इनका विजन क्या है, नशा मुक्त छत्तीसगढ़, है ना। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, in which year did police department of Chhattisgarh received the coveted IACP leadership in crime prevention award, यानी कि छत्तीसगढ़ के पुलिस विभाग को किस वर्ष अपराध रोकथाम के प्रतिष्ठित आईएसीपी का क्या मिला था, नेतृत्वकर्ता पुरस्कार मिला था, है ना। आईएसी क्या है, international association of chiefs of police, ये इसका फुल फॉर्म है आईएसीपी का, है ना। और किस वर्ष छत्तीसगढ़ के निजात कार्यक्रम को या फिर पुलिस विभाग को क्या दिया गया था, पूछ रहा है, क्राइम की रोकथाम के लिए, अपराध की रोकथाम के लिए नेतृत्वकर्ता का पुरस्कार दिया गया था, 21 में, 22 में, 23 में या फिर 24 में, 2021, 2022, 2023, 2024।
छत्तीसगढ़ के निजात कार्यक्रम को ये अवार्ड दिया गया था। पूरे विश्व में क्राइम की रोकथाम के लिए नेतृत्व का एक क्या मिला था, इसे अवार्ड मिला था, और ये दिया गया था आप लोगों को सन 2022 में, सन 2022 में। <clears throat> आगे चलते हैं। Under whose leadership was Nijaat campaign launched. अब भी आप लोगों से पूछा गया है क्या, अब भी हम लोग डिस्कस किए हैं, जो निजात अभियान है किसके नेतृत्व में शुरू किया गया है? Option number A Udayan Bihar, option number B Vijay Pandey, option number C Santosh Kumar Singh, या फिर option number D Vivek Bansal. कौन से वो पुलिस ऑफिसर हैं जिनके लीडरशिप में निजात कार्यक्रम को लॉन्च किया गया था? A Udayan Bihar, B Vijay Pandey, C Santosh Kumar Singh, या फिर डी विवेक बंसल। तो ये सन 2022 में संतोष कुमार सिंह, संतोष कुमार सिंह के नेतृत्व में क्या किया गया है, इसे शुरू किया गया था। When was UNICEF established, मतलब यूनिसेफ का गठन कब किया गया था, की स्थापना कब हुई थी? 1946, 1956, 1966 या फिर 1976? 1946, 1956, 1966 या फिर 1976। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा 1946, यानी कि वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बैकड्रॉप में इसे क्या किया गया था, बनाया गया था 11 दिसंबर 1946 को। और इस यूनिसेफ का मानना था कि विश्व के चाहे कोई भी देश हो, कोई भी संगठन हो, जब इनके बीच में वॉर होता है या युद्ध होता है तो उसमें परेशान होने वाले जो बच्चे हैं उनका कोई कसूर नहीं है, और उनके लिए हर प्रकार की फैसिलिटीज को मुहैया कराने के लिए क्या किया गया था, यूनिसेफ का गठन किया गया था 11 दिसंबर 1946 को। अगला जो हमारे पास में प्रश्न है वो हो जाएगा, What is the name of campaign launched by government of Chhattisgarh for rejuvenation of people of Naxal affected area? यानी कि छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के लोगों के कायाकल्प के लिए या फिर पुनर्वास के लिए शुरू किए गए अभियान का नाम क्या है?
अक्रुक खोलखा, मोहुद पौज, नियाद निल्लानार या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। अक्रुक खोलखा, मोहुद पौच, नियद नेल्लानार, नियाद नेल्लानार या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ये छत्तीसगढ़ की एक ऐसी स्कीम है जो सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप्स के पांच किलोमीटर तक के रेडियस में, पांच किलोमीटर तक के रेडियस में आने वाले जितने भी आपके क्या हैं, गांव हैं, उन सभी गांवों में बुनियादी सुविधाओं को पहुंचाने के साथ-साथ सरकारी योजनाओं के फैसिलिटीज को भी पहुंचाने का काम किया जाता है। और इस स्कीम का नाम है option number C, Niyad Nellanar. Specifically किनके लिए है ये? नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए है। क्योंकि जुलाई के पहले हफ्ते में हमारे लिए बहुत ज़्यादा current affairs नहीं रहा है छत्तीसगढ़ का, इसलिए हमारे पास बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं है। कल हम डील करेंगे हमारे पास में क्या राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी जो हमारे लिए जुलाई के पहले हफ्ते में महत्वपूर्ण रहेंगी। फिर उसके ऊपर हम बेस करके आप सभी के लिए लेके आएंगे एमसीक्यू। तब तक हमारे साथ बने रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।